साल 1995 में रिलीज होई गोविंदा की सूपर 8 फिल्म कोली नमबर वन का रिमेक अब जल्दी डेविड धवन लेकर आ रहे हैं अपने बेटी वरुन धवन और अक्टरस सारा लिखान के साथ फिल्म का ट्रेलर भी रिलीज हो चुका है जिसे देखकर अंदाजा लगाये जा सकता है कि फिल्म कैसी होने वाली है फिल्म के ट्रेलर में साफ दिखा है कि कहानी वही है किरदार भी काफी हद तक एक जैसे है पर कलाकार सारे नहीं हैं जो इस फिल्म को पिछली फिल्म से थोड़ा अलग बनाता है पर जब से फिल्म का ट्रेलर रिलीज हुआ है तब से इस फिल्म पर बॉलिवुड के स्टार तोरह तोरह के रियाक्शन्स दे रहे हैं किसी को वरुन की ये फिल्म बहुत अच्छी लगी है तो उसने काफी अच्छे अच्छे रियाक्शन्स दे हैं तो वही कुछ स्टार्स को इनके फन बिलकुल भी पसंद नहीं आई है और रियाक्शन्स देते वे उन्होंने काफी कुछ बुरा भी कह दिया है तो आईए जानते हैं कि स्टार्स ने क्या रियाक्शन्स देए हैं वरुण धवन के कुली नमबर वन का रियाक्शन्स देए वाले स्टार्स की लिस्ट में सबसे पहले नाम आता है अभीनेता सुनेश शेटी का इन्होंने इस फिल्म पर अपना रियाक्शन्स देते हुए कहा कि वरुण धवन ने कुली के रिमेक में काफी अच्छा दबंग सर्मान खान को वरुण की कुली काफी पसंद आई है इन्होंने फिल्म का ट्रेलर देखकर अपना रियाक्शन्स देते हुए कहा है कि वरुण धवन की कुली नमबर वन को बराबर की टक कर देने वाली है सच में वरुण के साथ सारा ने भी काफी अच्छा काम किया है पर मैं यहां वरुण की तारिफ करूंगा गुर्जा वरुण आई होब कि आप सबको भी यह फिल्म पसंद आएगी नमबर तीन पना हमाता है रानी मुखर जी का बालवुट की मरदानी गर रानी मुखर जी के रियाक्शन्स की बात करें तो रानी मुखर जी ने वरुण ने फर्म को रिमिक बनानी की चकर में गौविन्दा के काम की तोहीन की है नमबर चार पर नाम आता है अजेदेवगन का जी हां हम सभी के फेवेट अजिदेवगन ने भी वरुण धवन की कोली नमबर वन पर अपना रियाक्शन दिया है इन्होंने रियाक्शन में जो बात जाके अभीने की झ्छालक साफ तोर पतं दिखाइ दे रही है अब जब वाठ कर ट्रेलर इतना कमाल है तो व्ल्म तो कमाल हो नहीं वाली है नंबर पांच पर नाम आता है सैफिली खान का इस पिल्म पर दhor VOन के हिरोईन सारा लिखान की पिता सैफ लिखान ने फिल्म पर रियक्शन देते हुए कहा है कि फिल्म कूली नंबर वन का ट्रेलर मुझे काफी पसंद आया है और साथ ही इनकी बेटी और वरुन का अंडर वाटर सीन को भी इन्होंने पास कर दिया है साथ ही इनों ने कहा है कि जैसे कूली नमबर वन का ट्रेलर शानदार है वैसे ही डेविड धवन के द्वारा बनाए गई ये फर्म कमाल की होगी तो दोस्तों आप इन में से किस कलाकार की बात से सहमत है आप हमें कॉमेंट बॉक्स में कॉमेंट करके ज़रूर बताएं और साथ ही बॉलवर्ट से चुड़ी ऐसी मसालेदार खबरों को जानने के लिए अब हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले